students so here next question question number 3 exercise 5.7 the price of an article is rupees 232 एक article का price कितना है 232 का price is find the price of such 42 articles हमने किसका price find out करना है same ऐसे ही 42 articles का हमने क्या करना है price find out करना है so here price of one article rupees 232 and price of 42 articles का हमने find out करना है तो हम क्या करेंगे जो हमारे पास one article का price है उससे हम क्या करेंगे 42 को multiply करेंगे so here 232 multiply by 42 2 to the 4 2 3 6 2 2 4 जब next number से multiply करेंगे तो यहां एक क्रॉस 4 2s 8 4 3s 12 1 carry 4 2s 8 plus 1 9 so here 4 6 plus 8 14 1 carry 4 plus 1 5 5 plus 2 7 and 9 so here the price of 42 articles is rupees 9744 and next question is fourth question there are 36 trees in a row how many trees are there in 96 rows अब one row में कितने trees है 36 trees है हमने find out करना है कि so here number of trees in one row one row में कितने trees है 36 then we find out number of trees in 96 rows हमने find out करना है कि 96 rows में जो है वो कितने जो है वो trees होंगे तो 96 से हम one row के trees को multiply करेंगे so here 96 multiply by 36 66 36 3 carry 6 here 9 6 54 54 plus 3 57 next number से multiply करेंगे तो यहां पर क्रोस आएगा 36 18 1 carry 8 here 39 27 plus 1 28 so here 6 8 plus 7 15 8 plus 5 13 plus 1 14 2 plus 1 3 तो वहां पर कितने trees होंगे 96 rows में 3456 trees नेक्स्ट क्वेश्चिन है क्वेश्चिन नमबर फाइब सोफा सेट कॉस्ट रूपी इस 3225 फाइब सॉरी फाइब फाइब सॉरी फाइब कॉस्ट आप सच 3 सोफा सेट अब वन सोफा सेट की हमारे पास कॉस्टी है 3225 हमने कितने सोफा सेट की जो है वो कॉस्ट फाइब आउट करने है थ्री सेम सोफा सेट की हमने कॉस्ट फाइब आउट करनी है यह थाइब सोफा सेट इकोल तो रूपी इस 3225 फाइब यह थी फाइब सेट इकोल तो 3 तूफा सेट इकोल तो 3 तूफा सेट किसको मुल्टिप्लाई करेंगे सो हेब दे कॉस्ट ऑफ थ्री सोफा सेट इकोल तू रूपी इस 9,675 नेक्सक्षिं क्वेशन कोशियन नमबर शिक्स इफ दे कॉस्ट ऑफ वन टेवल इस रूपी इस 1,160 फाइब दे कॉस्ट अब हमारे पास वन टेवल की कॉस्ट दी है 1,160 हमने कितने टेवल की जो हैब वो कॉस्ट फाइंड आउट करनी है 8 सेम टेवल की COM सो हैhr COST ऑफ 1 टेवल इकोल तू रूपी इस 1,160 रूपीज सो हमने फाइंड आउट करनी है COST ऑफ 8 टेवल सो हैhr 1,160 theme राइट हमने क्या करना है जो हमारे पास one table की cost दी गई है उससे हमने eight को multiply करना है eight multiply by zero zero eight six two forty eight four carry eight here eight one's a eight plus four twelve one carry two here eight one's a eight plus one nine हमारे पास कितनी cost राई सेम थ्री एट सोफा सेट्स की नाइन थाउजन टू हंडड़ एटी सो आई होप आपको जो है वह 5.7 के सारे question अच्छे समझ में आगे आपने अपनी फिर नोट बुक पे जो इनको नोट डाउन कर लेना है ओके थैंक यू